अलेकूम वीवर्स कैसे हैं आप साब उमीद इसाफ खायरियत से होगे वेलकम टू माई चैनल आज मैं आप दोगों को डॉलन्स का माइक्रोवेव ओवन मॉडल है डबल बन त्री इसका रिव्यू दूंगी और यूज करने का तरीका भी बताऊंगी क्योंकि यह शुरू में म कोई तरीका था तो इसलिए मैंने खुछ से ही इसका तरीका सीख लिया है तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ यह देखिए यह डॉलन्स का माईक्रोवेव है डबल बन त्री मॉडल और इसका वो इस्तमाल का तरीका मैं आपको बताती हूं अभी तो मैं कि अब करना है इस बटन को इस तरफ वो करेंगे तो माईक्रोवेव का वो टाइमिंग का अप्शन आ जाएगा तो हम इसे टाइम सेट कर देंगे तीस सेकेंड अभी मैंने से थोड़ा सा वो किया था ज्यादा है अभी नहीं है तो इसको यहां से प्रेस करें तो यह आन हो कि इसको पूल और अगर अब को आगे छिए जादे कि अब हो कि आपको बढ़ कि गरम नहीं हुए तो इसे दुबारा से प्रेस करेंगे तो इसके 30 सेकन रहीच वह हो जाएगे तो यह कि दुबारा सक टाइम हो जाया झा अजैसे एक मरत बहुन प्रेस करेंगे इसको इ सके सेट हो जाएंगे आके और ज्याद जैसे आपका time खतम होने वाला है और आपको होगा कि आपकी चीज गरम या नहीं होी तो इसे आप दुबारा से प्रेस करेंगे तो यह इसका टाइम आटोमेटिक ही सेट हो जाएगा आगे तीन सेकेंड और हो जाएगा जैसे ही दो तीन मरतबा करेंगे तो जितना टाइम आपने सेट करना है वह हो जाएगा कि यह देखिए आप चने निकाल लेती है और आपको ग्रीलिंग का और उसका वह बताती हूं अब जैसे माइक्रोवेव का वह तो हो गया आप ग्रील का वह करना है तो यह बटन प्रेस करेंगे और फिर जो बड़ा बटने से दुपारा प्रेस करेंगे और टाइम सेट करेंगे तो ग्रील का पतरम पतरम अप्ट होगा, इसे जाहर है एक पतरम करनी मन भीजह इन्क भाट नहीं कि चैक करने शुख़कौत को अब चुख अब आप wystative for stress निकाल sag Sab वेजिटेबल पास्ता पोटेटो फिश यह सब पॉप पॉन सब कुछ है इसमें और आप इसे सेट करके सेलेक्ट करके पहले फिर टाइम सेट करके और इस बटन को प्रेस करेंगे तो आपका माइक्रोवेव अन हो जाएगा तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है मुझे कमें में जरूर बताईएगा अपना दौाओं में और अपना ख्याल रखिएगा दौाओं में मुझे भी याद रखना लाफीज बाई बाई